अच्या वीडियो मदे आपन फेब्रोरी मार्च दोन हजार तेवीस ला बारावी बोर्ड एक्जामिनेशन जी होनारी आहे त्या परिक्षेला केमेस्ट्री या विश्याचा क्वेश्चन पेपर कसा असेल सैंपल क्वेश्चन पेपर दोन हजार तेवीस साथी कसा असेल त्या अनुशंगा नाजा आपन चर्चा खरना रहोत इतना अपले समोर एक सैंपल क्वेश्चन पेपर ठेवलिला आहे या प्रमान बोर्ड एक्जामिनेशन मदे प्रश्ण पत्री का असु शकेल सैंपल क्वेश्चन पेपर एक असनरा ताइम थ्री आवर्स मठले अनि मैक्जिमम मार्स पॉर दिस क्वेश्चन पेपर इस तोटल 70 मार्स अनि 98 मार्स असनरा क्वेश्चन पेपर तुमाला असनरा आहे असनरा क्वेश्चन पेपर इस तुमाला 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 असनरा क्वेश्चन this is the question 1, select and write the correct answer for the following multiple choice type of questions. First, you have to select the option A, B, C, D and then write the correct answer. You have to select the option and then you have to write the corresponding answer. which one of the following compounds is a more reactive towards SN1 reaction? A option, 1-idopropane, B, 2-idopropane, C, 1-idobutane and D, 2-idopropane. You should know what is the exact meaning of SN1 reaction mechanism which proceeds through carbocation. Carbocation is the answer is 2-idopropane. Second, potassium dichromate is a colored due to page number 176. Unpaid electrons in D orbital of chromium, charge transfer from metal to ligand, DD transition, and charge transfer from ligand to metal. असा प्रेश्णा आला कि लक्षाट बर्याज़ड आसो तो विद्धारत्यां से confusion कि chromium is a D-block element और a transition element. आणि त्यामूल DD transition तिता हुने शक्यता ना करता यतने आसा लगेज़ त्याला correct option आसा मनुशक्तो. परंतु इथा ये जे complex तायर जालेला है त्यामूदे पाहला मिलेल की चार्ज़ ट्रांसफर्स फ्रॉम लिगेंड टु मेटल. जे काहित काला लिगेंड जोडलेल आसना रहा है तो oxygen ते चार्ज़ ट्रांसफर करता आणि त्यामूल colored compensatory color आपने लेता पाहला मिलता हुने दी option is the correct option. इतर पुना आपाह थर्ड, the number of ions, the number of ions form on dissolving one molecule of KCl, MgCl2, 6 of H2 in water is page number 194, options are 3, 4, 6, 5. आता इतर तुम्चा लक्षा द्याला पाजे की potassium chloride आहे, magnesium chloride आहे आणि 6 H2, तरे 6 of H2 जासना रहा, it is nothing but water of crystallization. आणि त्यामूल पाने टाकल लें तर याचा वीचार आपन कराइचा ना हीन. मग KCl आणि MgCl पासुन आयन्स कुन्टेता है, के पासुन KCl पासुन K+, Cl इता आयन इता दो नायत, मैजे एकुन 3 जाले है, KCl आणि Mg1, मैजे 3Cl, Mg1 आणि K+, मैणों कीती जाले 3 अधिक 1, 4 अधिक 5, मैजे D is the correct answer option of this question. Next, the standard potential of the cell in which the following reaction occurs. तुम्हाले किता cell reaction दिले लेते आवनों तुम्चा लक्षा तील की oxidation आणि reduction कुनाचे होता है, अणि E0 Cu ची value दिले ले आए 0.34 Olt, page number 117 वर पाहला मिलेल, options, minus 0.34 Olt, 0.17 Olt, plus 0.17 Olt, यता minus sign आए, plus 0.34 Olt, यता जो formula तुम्हाला वापरायचा आए, तो E0 cell is equal to E0 का आशनरा है, राइट साइडचा इलेक्ट्रोड आशेल, R-E0 left, जे उनारा है, उक्सिडेशन इता आशेल, रिडक्षन, इता Cu plus 2 Cu रिडक्षन जाले, यतर इता उक्सिडेशन जालेल, आपनला पाहला मिलता, जामुला यतसा correct answer जासनरा है, इता जर वाल्य आपन्ठालया, तुमचा लख्या मेदे, एल की उत्तर जात्या का आसनरा है, जे वाल्य दिल लिलाए, यतामुला D is the correct answer. next question आहे the final product formed when potassium iodide solution reacts with ozone in water is page 150 वर अहे मंजे इत तुम्मला क्या है potassium iodide ची reaction ozone बरवर aqueous medium अहाट नहीं अख्शाद गया मंजे water ती तास्नर आहे सादारंत इत potassium iodide आहे ozone oxidizing agent अहे त्या मुझा ओर टुवाणी नेसेंट अक्षिजन मिलेल आणि इथा के आई पासुन आयोडीन तायर विल मंजे ये तेजर आपन पाहिला तर या रेक्षन मदे आयोडीन इथा लिबरेट जालेला आपनला पाहिला मिलेल बरो बरे नेक्स्ट बा फॉर दे रेक्षन C2H4 plus H2 gives C2H6, the value of delta G for the reaction at 25 degree Celsius, page number 85 हो राहिं, तुमाला delta G is equal to minus 2.303 RT log to the base 10 Kp, आप फॉर्मिला तुमाला थिता वाप्रावल आगेल आणि तो दर सिंप्लिफाई केला तर ये इस दा करेक्टा अंसर आप्षन असनर आहिं next one, the empty space in hexagonal close packed unit cell is page number 13, HCP से विचार ले पन, empty space, wide space विचार ले लाहिं, space occupied जो आशनर आहिं तो 74 तेचा मध्या आशेल परांतु इता वेकंट space विचार ले लाहिं तो 26% इतका आशनर आहिं next the acid which contain two COH groups in is page number 301 वर आहिं aspartic acid, gluconic acid, saccharic acid and acrylic acid and structures तुम्हाला महीं तासला पाईज़त, त्या मुली या प्रश्णाची difficulty level वाडली, saccharic acid मदे carbon 1 आणी सहावर COH group तुम्हाला पाहिला मिलेल, वाइलीन, gluconic acid, carbon 1 वर सहावर COH तुम्हाला आहिं त्या मुला correct answer ही आसनर आहिं next among the following ions the most stable ion in water is बगा प्रश्ण page number 289 वर आहिं आमाय स्मधुन R3 N plus H, R2 N plus H2, NH4 plus R N plus H3 in green technology developed by ions आहिं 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 यांची solvation जालनांतर कोंती आहिंची stability वाड़ते NH4 plus I in ची वाड़े कारनी इता 4 H plus है त्यामोला चार वाटर मॉल्यक्योस लगतिल इता 3 लगतिल इता 2 लगतिल तर इता 1 लगना रहिं जे उड़े वाटर मॉल्यक्योस जासत त्योड़ी त्याची stability त्याएंची जासत असनरी है इन green technology developed by Darth and Frost, adipic acid is enzymatically prepared और synthesized from इता page number 341 MC क्यों माला पाहला मिलेल क्यों माला content पाहला मिलेल एक optional lactose, glucose, maltose and sacrose तर glucose is the correct answer option बरवर Now question second from section 1 answer the following questions आता हाँ प्रश्णों सोडवता स्ताना याचा उत्तर वन sentence मदे आसल क्यों माँ वन वर्ड मदे आपक्षिता स्नरा है मजे write the name of the electrolyte used in dry cell जे dry cell मदे जो electrolyte वापर लाए, paste of NH4C and zinc chloride calculate the effective atomic number of CO3 plus iron in CO NH36 plus 3 plus iron मजे इता तुमी बगा मजे तुम्चा लक्षा मदे इल कि इता effective atomic number EAN हाज रूल असनरा EAN is equal to काया असल आपाई जे EAN कोबाल्ट 3 प्लस आइं ची ते उड़ी एता असल तरी टो बेस फॉर्मिला तो असल तो मजे तुम्चा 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 काया असल तर Z- X- Y राइट दो स्ट्रक्चरल फॉर्मिला ओफ अस्प्रीन जो आसनरा आहे तो स्ट्रक्चरल फॉर्मिलल ली तासता त्या स्ट्रक्चर मदे बेंजीन ला OH पनाए यानी अडजेसेंड कार्बन आटमला COH पनाए तर OH गुटला रिपलेस होतो तर OH ग्रूपचा रिपलेस केला आतो मजे विचिस डायरेक्टल आटाच्च्टो बेंजीन रिंग राइट दर्याक्चन शोहिंग कन्वर्शन ओब बेंजोनाइट्रालीन टु पेज नमबर 263 मजे इता तुम्ही C triple bond N च रूपांत COH मदे जालेला दाकोन गरजेच आहे तर ही रियक्शन व्योस्तित बगा आरेंज दा फॉलोविंग इन दा increasing order of their boiling points पेज नमबर 287 वर साधरांता येचि महीती मिलेल N C4H9 NH2 C2H5 NH2 C2H5 NH2 C2H5 NH3 C2H5 NH2 Inter-Molecular Hydrogen Bonding चे आधरेंग तुम्हाला explain करता येल परन्तु इथा primary secondary यानी tertiary tertiary आमाईंच अशनर त्यानंतर boiling point वाड़लेला secondary आमाईंच अशनर आनि सर्वाज जास्त आशनर प्राइमरी आमाईंच सर्पेस इर्या आहे एक्सपोज जालेला सनरा आहे इता हाव मेनी नंबर आप nitrogen आटम्स आर प्रेजेंट in melanin formaldead resin 382 त्रिया मदे सहान nitrogen प्रोजन आटम्स तुम्हाला तीन रिंग मदे आहे फिदाल फ्री रेडिकल एनद इतलीन प्री रेडिकल प्राइज जो तौट इतलीन यह डेवल बांड जो तौट प्रूट तैयर करण इत्वा आता सेक्षन बी सुरू होता है बी सेक्षन मदे अटेम्ट एनी एट आप दा फॉलविंग क्वेश्चन्स टोटल मास 16 आहेत इता एकून जे प्रश्ण आसनारे आहेत ते बारा आसनारे आहेत आणि त्या मुल तुम्हाला चार ओप्शन्स या मदे मिलू शक्तात प आप कुरून के बाद राइट टू केरेक्टरिस्टिक्स आफ एन आईएल सॉलूशन मझे आईडियल सॉलूशन होने साथी ओट आर्द नेसेसरी कंडिशन्स टू बिहेव ए सोलूशन आज आईडियल सुलूशन जे तित्व दोन वेगडिक कंपाउंट्स के लिक्विड से एकतर टकलेंतर वल्यूम अड़तों कमी होतों का त्यावडाज रातों एनर्जी से काया होता है तुम्हाला मही तासला पाईए ते पॉइंट्स टेचा मदे तुम्ही लिएन आपक्षित आसनारा है पेस्ट थरटी टू राएं त्यान अंतर क्याल्कुलेट पी एच और पी त्या मुला कॉंसेंट्रेशन जोड़ा दिले त्या उड़ास तुम्हाला आपरावा लागेल ते एच प्लस आयन चासल त्या मुन्हां पी एच काड़ा त्यान अंतर मक्पी वैस्ट तुम्ही काड़ू शक्ता बरो बरें त्यान अंतर नेक्स्ट क्वेश्चन फायू ते जे होल्टेग आसना रहे ते होल्टेज कायम सुरूपी कि वा दिर्ग काल ठेवला तरी तसज रहाता त्यासा कारण त्यानी विचारली लेकि का तसा होता तर त्यासा एक महत्वाजा बागा आए कि नो चेंज इन द इलेक्ट्रोलाइट कांपोजिशन आनी नो चेंज इलेक्ट्रोलाइट कांपोजिशन आसल्या मुला त्याची होल्टेज मेंटेन करने जास्तकाल होल्टेज मेंटेन करने चीक शम्ता अपनाला त्या मदे पाहला मिलते 6. Explain the following properties of ionic solids with respect to constituent particles, melting point, conduction of electricity in solid state and in fused state पेश्ट्रीवर आहे, मजे ionic solid चाप्रोपरेटीज मदे अपनाला एक्स्प्रेंग करा था है, मजे constituent particles कोन आसनार है, तर charged ions, मजे cations, onions, असली नगर जाए, melting point, high melting point असल, conduction of electricity in solid state, all electrons are confined, त्या मुड़ बार conductor of electricity, but in fused state, electrons are available, so it conducts the electricity ये उड़स्तु महला त्या मदे लिखाना आप्यक्षित असनार आए, distinguish between isothermal process and adiabatic process, page 71, इता यहार तु राइट अट लिएस्ट फोर points of differences, ते तुम्ही लिण गरजेच आहे, चार मुद्दे तेचा मुद्दे लिहाईचे आहे, अट एट वाइट फोरीन शोग्षित अनॉमिलस behavior as compared with other halogens, page 142, मुझे टेक्स्बूक में दे दिलेला है कि फ्लोरीन चाम अप्ति में स्मॉलर एटोमिक साइज हाई इलेक्ट्रा निगेटिविटी कारेक्टर असनार है कि मां लो कि मां वीक एफफ बॉंड असनार है और एपसेंस ओफ डी आर्बाइटल या चार गुस्टी तेचा में अस साइड मुझे एफी आयन ची ओक्सिलेक्शन स्टेट क्या मदी किती दाक्वाला पाई ये प्लस त्री मुझे एफी टू ओ थ्री हेमेटाइट सा केमिकल फॉर्मिला थिता आपेक्शित आसनारा आये पेज 177 और असे पॉस्टन टेन एफ फॉस्ट अर्डर रियक्शन टेक काल्कुलेट कराइचा है मुझे सेवेंटी परसेंट पाट ओप इट रिमेंस अन डिकांपोजड आपनों क्यों आहे त्या आवस्ते मदे आसनारा क्यों लेफ्ट भीहंड आसनारा आप्ट टाइम टी तो फॉर्मिला वापराइचा है या फॉर्मिला चे आधारे तुमाला जोडायचा है मुझे इता वूड्स फिटिंग रियक्शन असनर आहे मिथाईल मैगनेशियम ब्रोमाइड तायर कराइचा मुझे ग्रिगनार्ड रियेजंट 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 प्लस मैगनेश्म इन प्रेजंट आप ड्राइधर बरोबरें इता 12th question explains cis and trans isomers in square planar complexes with one example page 198 मुझे इता जर सेंट्रल मेटल आटम आसेल स्क्वेर प्लेनर स्ट्रक्चर मुझे आपना सो दाखो तुम बरोबरें तर आतले जा position असनर रहते है 1, 2, 3 और 4 तर 1, 3 and 2, 4 positions 1, 3 and position 2, 4 are called trans positions and position 1 and 4, 2 and 3 are called cis positions लक्षा ज्या 1 and 2 नाए 4 and 3 नाए तर 1 and 4 and 2 and 3 these positions are called cis and 1, 3, 2, 4 trans position असनर है मासे एक एक एक्जांपल दियून तुमी एक्स्पेन करना तिता गर्जया cis कोंता ने ट्रांस कोंता असनर है question number 13 what is the action of the following on acetyl chloride CS3, COCL, page 260, 279 H2, PD, BASO4, rosenman reduction reaction असनर है and ammonia, acetyl chloride, acetamide तयार होता question number 14 write the equation for the following reactions phenol is treated with zinc dust page number आता मी वासतना है दिले लायत पा phenol is treated with zinc dust या पास्टुमाला बेंजीन मिलेल and tertiary butyl chloride is treated with sodium ethoxide a strong base है त्या मूल इतो elimination reaction यापनला पाहला मिलते page number 249 वर याचा उत्तर तुमाला पाहला मिलेल now question section c हा section c जो आहे तो इत attempt any eight of the following questions एका प्रश्णला तीन गुणा है त्या मूल आट स्वडवाई चे टोटल मार्स 24 असनर है question number 15 write a note on canisaros reaction दोन मार्का साथी असनर आहे दोन मार्का साथी disproportionation reaction आ सेल आतो तुमां सेल पॉक्सिडेशन रिदक्शन आ सेल स्ट्रॉंग कॉंसेंट्रीन अलकली चा 50 प्रसेंट कॉंसेंट्रेशन अलकली असनर है वो एका चा रिदक्शन दुसर्या मॉलेक्विल चा अक्सिडेशन या पद्धतिना निक एक्जांपल यून तुमाला ते संगाव लागेल इता बेंजोयक आसेडी स्ट्रॉंगर एसीर देन असेटिक आसीर ग्यू रिजन हे एका मार्का साथी असनर आहे यचा रिजन संग्ताना तुमाला पीके वैल्यो चाही रिप्रंस द्य पाहिजे प्वश्चन नंबर 16 राइट एक्सपेक्टेड इलेक्रोनीक कॉन्फिगरेशन आफ कॉपर इता अट्रॉमिक नंबर दिले लाए जामोड एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन जासनरा हे ते तुमाला महीता साला पाहिजे अता कस ते लक्षा ठोनगर जेचा रि इका मारकला जेल्ट इतने तरहां जो असनार है नेकल जोको असनारे दोन इतमाला जे चारी डऌकशंवरेशन इंमेन्स जर्फीक्टोनीक कॉर्चंवरेशन दिले लिया है और ही ते टेड अहीन संला यह रतक्दैत सबस्क्रिबाब सुए लिक्वेस्वं करके लास तुमाला पहलेसेशनला का में करोफ लागेल दुसरेसे आखेशनला का कर्सक्रिबाईल लुक्न कूरप से सितने लेंकर बैसेशन मprofits पहलेखा, चैसे, सबस्क्रिबायार नभेल तो defending कुदिकions को फस्वाले你 naar 11, ही एक्वेशन रिवर्स करून पुणा दोन तुम्ही मल्टिप्लाई करा मझे ही शोद ग्याहिसा है तुम्हाला पन फाइनली यह ओट अप्टेन दीस एक्वेशन अडि मग त्या वड़ी यहाँ व्याँ जाजा प्रोसेस तुम्ही केले लाइद प्रक्रिया त्या प्रमाण क प्रोन तुम्हाला ते उत्तर शोदावल अग्डार आहे नेक्स्ट एटीन्थ वाव इस डाय ओक्सीजन मझे ओटू प्रिपेरेड फ्रॉम पोटैस्यम क्लोरेट आएके चीलो त्री आहे ह्च्टो आहे नी ह्च्टो यह चा रियाक्षन तुम्हाला इतल लिगन आपेक्ष स्ट्रक्चर वित उनिट सेल एज लेंग्ट त्री 53.6 किको मिटर वाट इस रेडियस आप अलुमिनियुम पेज नम्बर 27 वर हे तुम्हाला एक्जांपल हे पाहला मिनार आहे मझे इतल तुम्हाला रेडियस जर कैल्कुलेट कराई चा सेल आणी CCP चा सेल तर फॉर्मिला वापराचा हे तो आर इस इक्वल टू अंडर रूट टू ए डिवाइड़ बाई 4 वापरा क्युम्हा डाइरेक्ट आर तुम्हाला जो काड़ाचा हे तो काड़त अस्तान देकिल आर इस इक्वल टू इत वहली आए 0.35 फाइड़ थर्टी फाइड़ ए जलेंग यह सूड़ आणी तुम्हाला रेडियस मिलेल आणी इता फॉर्मिला वापराचा हे तो वॉल्यूम डिवाइड़ बाई एक्क्यूब वी आपाण एक्क्यूब जर्टी तुम्हाला इता दिलेला हे वॉल्यूम डिलेला हे किती वन सीम्क्यूब दिलेला हे तो डिवाइड़ बाई तुम्हाला अलेली वैली एक्क्यूब तुम्हाला महीत आहे त्या प्रमानते कैल्कुलेट कराईच आहे अणि यामदेश दुसरा प्रेश्ण विचारलेल एका मार्का साथी विचारलायपा अणि वाट है पन्स वेन ग्लुकोज इस टीटेड विद हैड्रोजन साइनाइड इन ग्लुकोज छी एचो ग्रूप इस प्रेजंट एड कार्बन वन त्या मुल सी डबल बांड ओवर हैंज एडिशन रियाक्शन होते अनि इतिता कर्रेस्पोंडिंग साइनो हैड्रीन सी तैयर केली जाता ये प्रोडाक्ट इता रियाक्शन दाखोण आपेक्षितास नर आए प्रिपरेशन ओफिनओल फ्रॉम प्रिपरेशन आपेक्षितास नर आहे तर त्यात दोन स्टेप्स तिता कमर्शेल मेथड मनुन आहे ही आइसो प्रोपाइल बेंजीन च एर ओक्सिडेशन तुम्हाला कराएचा है क्यों मीन हेड्रो पेरोक्साइड मिलेल तर फिनल अनी बाइप्रोडक्ट असिटोन त्या मदे मिलतो त्या रेक्शन दाखोन गर जेचा है त्याना तर इतो न्युमर द्रेकल आलेलाई पानि न्युमरिकल दोन मार्का सर्थे असेल ईटा प्रेशन तो तीन मार्का सर्थे असेल प्रिश्ण आहे ही लिए एक क्जांपल जासनारा हंसे प्हें सब्केपल आएट फारमिला जो आपराइचा आहे तो पाई यजिकवल टु आई दा सेरें लिए अ अपन यम आर्टी हाँ शाट मदे फॉर्मिला है क्यों वा तेचाज मॉडिफिकेशन व2 दिवाइड बाइ M2 अनि आर्टी अपन भी हानने ट फॉर्मिला जर वा परला तर तुमाला ते गनित सोडो ताहिल अनि इता मतले प्राइमरी आमायन ओं ट्रीटमें उडिफिकेशन वा ते भी है प्रोड़क्षा तो ते गनित्रोजन अनि त्याम उल तो पाणाय मदे इंसोलिबल असनरा आहे यह सगड़ात महत्वाद से इता आहें क्वेश्चन नंबर 22 वाट इस नुक्लियो टाइड बायो मॉलेक्ल्स मुदो नाए नुक्लियो साइड आने नुक्लियो टाइड नुक्लियो टाइड जर आसेल नुक्लियो टाइड जर आसेल थोड़के लक्षाट गया फॉस्पेट ग्रूप आसेल शुगर यूनिट आसेल आनी बेस असनर है यह नुक्लियो टाइड समदे तिनी घटक पाहला में दिल पर नुक्लियो साइड आसेल यह नुक्लियो टाइड जर आसेल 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 अबर वीक असीड नुमबर 23 डिफाइन नानो मैटेरियल ग्रीन नानोग्योंिट यहां प्रश्ना है एक तुम्ही पूर्ण आउटलाइन व्योस्तित कड़ित रेगूनासेल आणी लेबलिंग किमान दोन किमान चार मैक्जिमाम चार आपनत्स संगले आपन मोन या तेजर के लेतर तुम्मला अरदा-अरदा आशे दोन गुंट तेशा मदे मिलू शक्तिन नौ पॉस्चन नमबर ट्वेंटी फोर डिफाइन मोल्यकिलरेटी ओप ए रियाक्षिन इवाक्या लक्षाठ्यवा पाटस करा एक मरका सथैया डिटर्माइन दो औरदर आप दियाक्षिन हवेंग फॉलोव इं रेत लौ बगा इता रेत लौ दिले लाहे आणि रेत लौ दिले लस्तः न तुम्मला या रेत लो चाहा आधार है यहां तो दिल्माइन war दिले लौ अरेडिया इस न रहे तो अरदा अरदर ज़िए दिलील आसनारे आये या सेल क्यों मा थ्री बाइट वासेल एंची सम करूंजे उत्तरेना रहे इट डिटर्माइन्स दी आरडर ओफ रियक्षन ज़िए इत जिरो च असनारे लक्षाद गया इत दोना इत जिरो असनारे मजे या उरन तुम्ही ओडर ओफ रियक्षन थ हरू शक्ता मजे हे एका मारकला सेल आर्दा आर्दा इथ एक गूंड जाला आणि या राइट केमिकल रियक्षन इनोर्ड इन्ट फॉर्मेशन ओफ नैचिरल रबर मजे नैचिरल रबर चा जो मोनोमर असनारा आहे तो तुम्हाला माही तासाइला पाहिजे मजे टू मिथा तुम्हाला पॉलिमराइजेशन त्या मुदे कराओ लागनार आहे पस्चन नंबर 25 वाटार सेंथेटिक स्पेलिंग थोड़ चुकले पास सेंथेटिक पाहिजे ती रहे ले वाटार सेंथेटिक पॉलिमर्स मजे तेची वैख्या मैनमेड जासना रहे ते और एका मारकला स किमान तुम्हाला दोन एक्स्प्रेंट करना गर्जे सासना रहे ते आहे ते नेक्स्ट नंबर 26 डिफाइन आलिलीक हलाइट्स और बेंजिलीक हलाइट्स असे मठले लाए पास मजे इता आलिलीक हलाइट्स और आसे यहल तर च तुडबल बॉंड च च च तुडबल क्वाण्ड अनि इता एक्स असना रहे मजे हाँ हा यालोगर लाग आत्म याइटम वाज़न नार चलो लगेच डवल बं लाग वाज़न नारा है बैजिलिक उतक बैंजीन रिंग गासेल अज़न रिंग च गेक साथना रहिए हाद इकिल हालोजन एक्टम स्पी टाइप चाश्ट कार्बन एक्टम ला दोड़ आ सनरा हाई पडिस कार्बन इस नेक्स्ट तू आरोमेटिक रिंग हे एक एक मार कला से न दोन जाले और कम्प्लीट दा फॉलॉविंग रियाक्शन पा आर मझा अरोमेटिक रिंग आहे आणि N2 प्लस Cल आसनरा है बंजीन दियाजनियम ख्लोराइड रियेजन दियाला स्थी प्योर्ट तू इन वाटर तरह आस जावली रिदक्शन हुईल त्यावली आस बंजीन दियाजनियम ख्लोराइड पा सून बंजीन तायर जाले लिता आपनला पायला मिलें लास्ट सेक्शन पेपर सेक्शन डी अटेम्ट एनी थ्री आप दे फॉलोविंग क्वेश्चन्स बारा मारक आहेड मुझे प्रत्य की चार गुण असनरे आहेड पास दिलिले पेकि तीन तुमला सड़वाय चे आहेड आता या मदे क्वेश्चन नंबर 27 निमरिकल दिलिला तर हां निमरिकल पेज नंबर 38 वर आहे तो नीट बगा कर पुस्तका मदलिच एग्जांपल्स कास ता तर विद्धार तेनी ते पुस्तक मना पासुन वासल पाईजे आहा एक त्यां पाठिमक्चा महत्वाचा हेतु असनरा आहे बरबरे तेन अंतर इता तेनी मठले कि दो निमरिकल असल अडि दोन मारकल अडिराइव द रिलेशन बिट्वीन हाफ लाइप अन रेट पास्ट पाईजे एथा ती हाफ इस उपल तू कायनार 0.693 दिवाइड बाई question number 28 write the steps involved in the manufacture of potassium dichromate from chromite ore तर यह चाजा काई steps असनर यह त्या फक्तल यह चाज तुमाला पहली step concentration of ore second conversion of chromite ore into sodium chromate third step conversion of sodium chromate into sodium dichromate and last fourth step is conversion of sodium dichromate to potassium dichromate यह चार steps तुम्ही लिलाता है प्रत्ति के अर्दार्दा गून क्या मुदे असनर आहे और यह त्याला दोन मारका साथ जोड़ूं प्रश्न वीचाल लाए label conjugate acid-base pair in the following reaction इता तुम्हाला दोन chemical reactions ionic form में दे दिलेला है या मतला acid-base conjugate acid-base pair वोलकाई चाहे तर what is the exact difference between acid and base according to लॉरी ब्रॉंस्टेट कंसेप्ट of acids and bases तर acid and base बोथ डिफर बाए proton एक प्रोटान चा फक्त फोरक आए यह आनी हे पाहिला तर इतल लक्षती ले यह चकड़ प्रोटान जासता है यह चकड़ नहीं मजे जह चकड़ प्रोटान आहे जासता तो आणि हाँ बेस आसनार है यह दोनी ची तुल नाजर आपन के लिए तर यह चकड़ एक प्रोटान जासता है यह चकड़ एक कमें मजे हाँ आसिड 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 वन बेस वन और आणि आसिड टू बेस टू अशा पद्ध तिन ती पेर थायर हूँ शकते तसाज यह मदे पन तुम्ही शोद गया है साणि त्या पेर चकल है चा आहे तो क्वेशन नंबर 29 डिराइव दर रिलेशन बिट्विन डेल्टा जी फ्री एनर्जी स्टेंडर्ड फ्री एनर्जी आपन मोने यह आफ ए रियक्शन एक्शन एक्विलिब्रियम कॉंस्टें मजे तुम्हे लक्षदाल आसिल के रिलेशन तुम्हाला पेज नंबर 8485 वरते मिलेल तान अंतर हे दोन मारका साथ यह सेल वोट इस दे एक्शन आप वाटर ऑन आयोडीन मोनो क्लोराइड जेता आयोडीन मोनो क्लोराइड मजे आई सी यल वर पानेचा पानेची रियक्श एका मारका साथ यह सेरे राइड द इलेक्रोनिक कॉन्फिगरेशन अप सेकेंड एलेमेंट आप ग्रूप 16 आप पिरियोडिक टेबल मजे ग्रूप 16 मदे जो सेकेंड एलेमेंट अशनर आए तो असेल शल्फ और ऑख्शिजन नंतरी त्या चाएलेक्रोनिक कौरृडिनेशन कंपलेक्स अत्यां किन होती है या जियस्टेर्म्हाइं पॉर्णेशन कंपलेक्स pokus अत्या चर्फ तुम्हाइं लिन आपक्षित आजनरा है तू पॉसेलेट्स तेन अंतर कन्वर्ट बेंजाल्डेड इन्टो यम नाइट्रो बेंजाल्डेड माझे इतनर नाइट्रेटिंग मिक्षर तुमला वापरावा लागना रहे आए और इन मेटा पुजिशन ला तो एतो करन बेंजाल्डेड माझे अल्डेड गुरुप जोशनरा है तो हॉद्ण भीड्राइग गुरुप का यह Lord विद्राइग गुरुप there are two end पैरा फेारस्थे गुषत्व मिटा सॉडियम acetate इन्टु मिथेन जैः सॉडियम acetate का फॉर्मिला लाए त्या नंतर यह नंतर काल्सियम ओक्साइड आणि नंतर मग त्या पसुन तयर विलतो मिधेन या पद्धतीन त्या रेक्शन्स तुमाला लाइचा आहेत् अनुपक्ण प्रॉष्ण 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 तरिता संस्क्रीन लोष्ण या हेत् तैचा मदे टितनियम ओक्साइड औनी जिंक अप्साइड ही वापरली जातात् प्रामुख्यान केला जातो संस्क्रीन मझे तुम्चे स्कीन प्रोटेक्ट सनलाइट पसुन की वाँ युविलाइट पसुन वाईला पाईजे या सटिक कम्प्रीट दा फॉलविंग रेक्शन और इडेंटिफाई ए और बी टू ब्रोमो ब्यूटेन दिलायाचा स्ट्रक्चर तुमाला काडताया पाईए तेचावर अल्कोली के ओची रेक्शन केली तो दी हाइड्रोहलोजनेशन विल ए प्रोडक्ट मिलेल मैंजे इता अलकीन त तो दी हाइड्रोहलोजनेशन केली तर एक प्रोडक्ट मिलेल तो तिता भी कोंता तो लाइचा आहे अनी राइट दन नेम आप दाई पेप्टाइड फॉर्म फ्रॉर्म ग्लाइसीन और अलिनी मैंजे हे जे आसनार्या आहे आमिनो असीड्स या दोन आमिन असीड्स पसुन सब्सक्राइब रिमो penser तो प्रश्न पत्रिके सिर्थात्य ग्लाइसीन नाव 550 10 तुम्हाले आता बैज शक्तिल त्याचा एक अंदाच एचा मदे आहे आणि त्या दुरुष्टीन ही तैयरी मुलांची हुआवी मुन्हाएक प्रयोग आहे कहीं दियुसा मदे तुम्हाला दुसरा सेट ही यूट्यूबर पाहला मिलेल दन्यवाद